Hi everyone, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे, बड़ा छोटा सा टॉपिक है hypoxia, ठीक है। पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शॉर्ट क्वेश्चन मोस्टली आते ही आते हैं, ठीक है। Hypoxia के बारे में बात करेंगे। Hypoxia होता है decreased partial pressure of oxygen at tissue level, ठीक है, उसे बोलेंगे hypoxia. अगर ब्लड में ऑक्सीजन कम हो जाती है तो उसे बोलेंगे हाइपोक्सीमिया, ओके, hypoxia. तो आज हम बात करेंगे hypoxia के टाइप्स क्या होते हैं, मोस्टली पूछे जाते हैं। Hypoxia के टाइप्स होते हैं कुछ, उस पर बेसिकली उसको समझने के लिए हम समझते हैं कि एनवायरनमेंट से हम एयर इनहेल करते हैं, ठीक है, वहां से लंग्स में जाती है। तो अगर वहां अगर ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेशन कम होगी, पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कम होगा, तो उसे हम बोलेंगे hypoxic hypoxia, ठीक है। तो hypoxic hypoxia में decrease in PO2 you can see. Example है जैसे हाई एल्टीट्यूड में पाया जाता है, PO2 कम होती है तो वहां पे hypoxic hypoxia पाया जाएगा, ठीक है। Then lungs में आ जाती है एयर, then lungs से अगर ब्लड में हमारी ऑक्सीजन कंटेंट कम है, इसका मतलब क्या है कि ऑक्सीजन जिससे बाइंड करेगा यानी हीमोग्लोबिन, उसकी कमी है या आरबीसी की कमी है, ठीक है, तो that is called anemic hypoxia, यानी अनीमिया है, ठीक है। तो decrease oxygen carrying capacity of blood होता है, जिसकी वजह से कॉज होता है इसका डिक्रीज इन हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो अनीमिया होगा, उसमें जो hypoxia होगा उसमें ऑक्सीजन कंटेंट की जब कमी होगी तो उसे बोलेंगे Anemic hypoxia, ठीक है। तो यहाँ पे जो PO2 है हमारा एनवायरनमेंट का वो बिल्कुल नॉर्मल होगा, है ना, क्योंकि हीमोग्लोबिन कम है, PO2 थोड़ी ना एबनॉर्मल है, ओके। Then blood में ऑक्सीजन आ गई है, ठीक है। अब ब्लड में ऑक्सीजन है, अगर टिश्यूज तक वो पहुंच नहीं पा रही तो ये पार्ट क्या हुआ, ये हुआ सर्कुलेशन, यानी अगर हार्ट सर्कुलेट नहीं कर पा रहा हमारे ब्लड को, ठीक है, तो सर्कुलेशन अफेक्ट होगा, तो उसे हम बोलेंगे कि ब्लड जो है वो ठहर गया है, ठहर गया मतलब स्टेगनेंट, राइट, तो उस hypoxia को बोलेंगे stagnant hypoxia, ठीक है। सो कब अफेक्ट होगा ये, जब ब्लड फ्लो या सर्कुलेशन में कोई प्रॉब्लम होगी, जैसे कार्डियक फेलियर, हार्ट फेलियर हो रहा है, हार्ट सर्कुलेट नहीं कर पा रहा, तो उस सेंस में hypoxia होगा stagnant hypoxia. तो समझ रहे हो, अब बुक में आपको मिलेगा कि यहाँ पे PO2 normal मिलेगी, यहाँ पे हीमोग्लोबिन कॉन्सेंट्रेशन, ये दोनों चीजें जो हैं नॉर्मल मिलेंगी। तो समझने की कोशिश करो, अगर कॉज पता है तो आप लिख पाओगे ये अलग से जो एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं, ठीक है। Then ये हो गए हमारे तीन type, hypoxic hypoxia, anemic hypoxia and stagnant hypoxia. Last है histotoxic hypoxia. इसमें ये तीनों ही चीजें अफेक्ट नहीं होती। एनवायरनमेंट से लंग्स तक आने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लंग्स से ब्लड तक आने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ब्लड से टिश्यूज तक आने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये बात जो मैंने बोली है उसी को आप कैसे लिखेंगे कि हिस्टो histotoxic hypoxia में PO2 normal होगी, हीमोग्लोबिन कॉन्सेंट्रेशन नॉर्मल होगी और सर्कुलेशन नॉर्मल होगा, सर्कुलेशन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम है टिश्यूज में, ठीक है।
नाम देखो हिस्टोटॉक्सिक, मतलब टिश्यूज में टॉक्सिसिटी हो रखी है। तो बेसिकली होता क्या है कि टॉक्सिक सब्सटेंसेस जो हैं वो टिश्यूज में टॉक्सिसिटी फैलाते हैं, जिसकी वजह से tissue is unable to use oxygen. Tissue जो है ऑक्सीजन यूज नहीं कर पाता। वहां पे हमारा PO2 भी नॉर्मल है, ऑक्सीजन कंटेंट ब्लड का नॉर्मल है, हीमोग्लोबिन की वजह से सर्कुलेशन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ नॉर्मल है, बस टिश्यूज ही ले नहीं पा रहे ऑक्सीजन को, तो उसे बोलेंगे histotoxic hypoxia. जैसे एग्जाम्पल है साइनाइड पॉइजनिंग, ठीक है, साइनाइड पॉइजनिंग में ऐसा होता है। ओके, तो this is all about four type of hypoxia. So oxygen supply affect होती है इन तीन में, hypoxic, anaemic and stagnant, and oxygen use affect होता है इन histotoxic hypoxia. I hope आपको समझ आ गया होगा इस तीन मिनट में, एटलीस्ट आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी अगर ये क्वेश्चन आता है तो। Thanks for watching.